वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपना जो राइगुलर मॉनिटर है आप उवर क्लॉक कैसे कर सकते हैं वह बहुत सिंपल तरीका है कोई भी इसमें गुछ डिफिकाइट नहीं है एक बच्छा भी इसको अवर क्लॉक कर सकता है चल चूट एसा ठ्रेक है एंड यह वीडियो खाली एंड वीडिया यूजर्स के लिए तो एमड वालो दूर रहो यासे तो गाइस आपको कुछ भी निकर रहे हैं सिंपली राइट क्लिक करना को डेक्स्टॉप पर एंड यहां पर आपको एंड वीडिया कंट्रोल पैनल को जाने का है न फिरेवेप्श से मॉइटर रहेंगे वाहां पर शो करेंगे और जो मॉइटर आपको भीकलउट करना का इसको simply right click करने का है, इसको expand कर लेता हूँ, right click करने का है and यह भी इसका refresh rate है 60 Hz हलागी मैंने इसको overclock किया हुआ है, आपको बता हुआ custom resolution में, आपको कुछ नहीं करना है, फिसका customize पर जाना है and create custom resolution पर जाना है, आप custom resolution पर जाएंगे, यहाँ पर आपके monitor का default resolution में monitor का आपका, यहाँ पर show करेगा and कुछ भी नहीं करना है आपको, आपको refresh rate जो change है, आपको 60 Hz default रहेगा है यहाँ आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको 60 Hz के monitor है, वोगा default जो hertz है, जिस hertz तक वो जा सकते है, वो 75 है, तब 75 ट्राइ कर गए पहले, अरे कहन 75 है नहीं होता है, तो आपको जो monitor है, वो black screen आएगी and वो automatic 10 seconds बाद अपने back stage में आ जाएगा, यहने कि 60 Hz पर आ जाएगा, अगर 75 है पर आ जाता है, तो आप उसके और आई जाहिए, तो जिससे आपको जो monitor है, उसका full potential लिख लेगा and मेरे case में मैंने 75 है का already बनाया हुआ है तो मैं यहाँ पर 77 को ले लिए गा, 77 Hz ले लिए ठीक है and कुछ भी नहीं बस टेस्ट कर देना है यहाँ पर, डिस्प्ले तो जेकल जाएगा, यहाँ पर yes कर देना है यहाँ यहाँ पर yes का option है डालाग बॉक्स पर and gotcha, जो monitor है guys, वो overclock हो चुका है and अब आप पता कैसे करें जाने है कि वह overclock हुआ है कि नहीं हुआ है तो इसकी वी ट्रिक है, राइड प्लिक करिए, इसकी बीन रेज़िशन पर and then, बड्राक कर लेता हूं and यहाँ पर जाना है, advanced settings पर, यह ग्राफिक ड्राइवर्स के आपको इंटरफेस आएगा, मोनिटर पर जाना है and जो अपना monitor select कर लिए अपने आपने, यहाँ पर select के monitor अपने, advanced settings पर आना, monitor 60Hz है and यह अपने 77Hz बनाये तो, simply 77Hz क्लिक कर यह, apply का लीजिए and yes कर दीजिए, ok and ok, monitor is now 77Hz monitor and enjoy करो और गया, high refresh rate, crit करो, enjoy मारो game को and वीडियो को लाइक कर दो, अगर वीडियो अच्छे लगा है, तो को बीडियो दिक्कत आए, comment section चालू है, comment section पर पूश लेना, शर्माना मतले, and कुछ ज्यादा दिक्कत आए, तो discord में 24 आसा वले बाली हूं, और दिक्कत आए, तो WhatsApp group join कर लेना, easy, so guys, video पसंद आए, तो like करना, subscribe करना, share करना, we'll see you next video में, bye bye झालू